इस वक्त की एक और बड़ी खबर की और नजर डालेंगे जो भोपाल से हमारे पास आ रही है, जो कम, जहाँ कमलनाथ का मंत्रिमंडल का गठन आज किया जाने वाला है। मंत्रिमंडल को लेकर दिल्ली में देर रात तक मंथन होता रहा। आपको बता दें कि तीन बजे राजभवन में शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया जाएगा, जिसमें मंत्री पच्चीस मंत्री शपथ लेंगे और तेरह कैबिनेट के साथ ही बारह राज्य मंत्रियों के शपथ लेने की संभावना है। मंत्रिमंडल में सभी वर्गों का भी ध्यान रखा जाएगा। और इस खबर पर हमारे साथ जुड़े हैं संवाददाता, सीधे आपको लिए चलेंगे न्यूज रूम। वैभव, आपसे जानना चाहेंगे, मंत्रिमंडल का गठन आज किया जाने वाला है। सीएम कमलनाथ ने जिस तरह से एक्टिव मोड में आकर सीएम पद की शपथ ली और जिसके बाद लगातार प्रशासनिक सर्जरी का दौर किया जा रहा है और अब जाकर मंत्रिमंडल का गठन किया जाएगा। क्या कुछ अभी तक निकलकर सामने आया है? प्रारंभिक तौर पर क्या नाम सामने आए हैं? क्योंकि भोपाल से लेकर दिल्ली तक मंत्रिमंडल को लेकर लगातार गहन मंथन जारी रहा।
आ, सुनील, बहुत मुश्किल हुई कमलनाथ को अपने मंत्रिमंडल का गठन करने में, क्योंकि सभी ध्रुवों को साधना था। ज्योतिरादित्य सिंधिया एक और दबाव बना रहे थे कि उनके समर्थकों को ज़्यादा से ज़्यादा मंत्रिमंडल में शामिल किया जाए। दिग्विजय सिंह का भी दबाव था कि उन्होंने समन्वय का काम बहुत बेहतर तरीके से किया है। यही कारण था कि जो कांग्रेस गुटबाजी के लिए फेमस थी, ऐसा माना जाता था कि कांग्रेस में अलग अलग कांग्रेस है, अजय सिंह कांग्रेस अलग होती है, अरुण यादव कांग्रेस अलग होती है, कमलनाथ कांग्रेस अलग होती है, दिग्विजय सिंह और सिंधिया कांग्रेस अलग होती है। तो इन सभी कांग्रेसों को एक कांग्रेस बनाने में दिग्विजय सिंह का मह, बहुत महत्वपूर्ण योगदान था। दिग्विजय सिंह ने भी अपने पाँच से छह समर्थकों को मंत्री बनाने की बात कही थी। तो कमलनाथ ने सभी ग्रुप, सभी गुटों को साधते हुए लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए जातीय, क्षेत्रीय और जो विधायक है, जो वरिष्ठ विधायक है, उन सभी को साधते हुए अपने मंत्रिमंडल का गठन की तैयारी कर ली है। राजभवन में आज तीन बजे समारोह का आयोजन किया जाएगा, जिसमें करीब 25 मंत्री शपथ लेंगे, 13 कैबिनेट मंत्री शपथ लेंगे और 12 राज्य मंत्री शपथ लेंगे। ऐसा माना जा रहा है कि जो वरिष्ठ विधायक है गोविंद सिंह, केपी सिंह, ब्रजेंद्र सिंह राठौर, लखन घनघोरिया, जो कि लखन घनघोरिया, प्रदीप जायसवाल, इमरती देवी, जीतू पटवारी, ये सभी विधायक जो है मंत्री बन सकते हैं।
वैभव, अगर हम यहाँ पर बात करें, जिस तरह से कमलनाथ ने कहा कि बड़ी चुनौती उनके सामने रहा है मंत्रिमंडल को लेकर, तो जो फॉर्मूला यहाँ पर अपनाया गया है राहुल गांधी के साथ कमलनाथ के द्वारा बैठकर, क्या ये कहा जा सकता है इसमें अनुभव और युवा चेहरा दोनों ही देखने को मिल सकते हैं?
सुनील, पहली बात तो मैं साफ कर दूं कि कमलनाथ ने साफ कर दिया था कि पहली बार के जो विधायक चुनकर आए हैं, करीब पचपन विधायक ऐसे, उनको मौका नहीं दिया जाएगा। तो जो नाथ मंत्रिमंडल का गठन होगा उसमें से किसी ऐसे युवा चेहरे को वो आगे नहीं लाया गया है, मंत्री नहीं बनाया जाएगा जो कि पहली बार चुनाव जीतकर आया है। हालांकि जीतू पटवारी, तुलसी सिलावट, लखन घनघोरिया के साथ ही ब्रजेंद्र सिंह राठौर, जीतू पटवारी और इमरती देवी, हिना कावरे जैसे नाम चल रहे हैं। भोपाल से आरिफ अकील का नाम चल रहा है, सुखदेव पांसे का नाम भी चल रहा है, ऐसे कई नाम चल रहे हैं, दीपक सक्सेना का नाम चल रहा है। लेकिन अभी जो लिस्ट क्लियर नहीं हो पाई कि किन किन विधायकों को मंत्री पद दिया जाना है। लेकिन जातिवाद और क्षेत्रीय संतुलन को साधते हुए लोकसभा चुनावों को मद्देनजर रखते हुए कमलनाथ अपने मंत्रिमंडल का गठन करेंगे।
लेकिन वैभव, ऐसे में ये भी कहा जा सकता है कई ऐसे युवा चेहरे हैं जिन्होंने भाजपा के दिग्गजों को हराया है और अगर उन्हें मंत्रिमंडल में जगह नहीं दी गई तो क्या ये कहा जा सकता है कि विरोध भी सुर, विरोध के जो सुर है वो भी सामने आ सकते हैं?
आज सुनील, ऐसा लगता नहीं है, क्योंकि जिस तरह से कमलनाथ ने अपने अनुभव का उपयोग करते हुए अपनी टीम का गठन किया है तो उसमें युवा शक्ति को अगर वो मंत्री पद नहीं दे सकते तो उनका उपयोग कहीं दूसरी जगह किया जाएगा, उनको कहीं आयोग में शिफ्ट किया जाएगा, कॉरपोरेशन में शिफ्ट किया जाएगा। तो हर किसी के अनुभव का लाभ कमलनाथ को लेना आता है कि किस तरह से जब चुनावी मैनेजमेंट के आधार पर मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार सुनील बन सकती है तो युवा शक्ति को किस तरह से आगे करना है, क्योंकि विधानसभा चुनाव तो कांग्रेस जीत चुकी है, लेकिन लोकसभा चुनावों को जीतना बहुत बड़ी जिम्मेदारी मध्य प्रदेश में कांग्रेस के पास है, क्योंकि वर्तमान में केवल तीन सीटें लोकसभा की जो है वो कांग्रेस के पास है और कांग्रेस का ऐसा टारगेट है कि इस बार उसके लोकसभा चुनाव में उसे मध्य प्रदेश में कम से कम बीस सीटों को जीतना है। तो सभी गुटों को भी साधना पड़ेगा, युवा शक्ति को भी साथ में लेना पड़ेगा, क्योंकि खुद राहुल गांधी स्पष्ट कर चुके हैं कि हमको युवाओं को आगे लेके आना है और युवाओं को आगे लेकर उनको जिम्मेदारी देकर कांग्रेस को मजबूत करना है।
अगर आगामी लोकसभा चुनाव की हम बात करें तो लोकसभा चुनाव में ज्यादा वक्त नहीं बचा है। ऐसे में क्या ये कहा जा सकता है कि लगातार जो मंत्रिमंडल के गठन को लेकर भोपाल से लेकर दिल्ली तक बैठकों का दौर जारी रहा, एक कारण ये भी रह सकता है क्योंकि लोकसभा चुनाव सामने है और कहीं ना कहीं जो मंत्रिमंडल बनाया जाएगा इसको लेकर जिम्मेदारी लोकसभा चुनाव को लेकर भी रह सकती है।
मंत्रिमंडल का जो गठन होगा उसमें जो जिम्मेदारी दी जाएगी वो लोकसभा चुनावों को देखते हुए ही दी जाएगी, चाहे वो मालवा निमाड़ की बात करें, ग्वालियर चंबल की बात करें, जबलपुर की बात करें, भिंड की बात करें। मध्य प्रदेश में जितने भी संभाग है वहाँ पर सभी का संतुलन साधने की कोशिश कमलनाथ करेंगे और वहाँ के जो विधायक चुनकर कांग्रेस में आए हैं, जिसने उन्होंने कांग्रेस को मजबूत बनाया, उनको मंत्री पद देके उनको और अधिक जिम्मेदारी देंगे ताकि लोकसभा चुनावों के दौरान प्रदेश की जनता कांग्रेस को वोट दे और कांग्रेस की सीटें बढ़ सके। तो युवा शक्ति के साथ अनुभव के आधार पर, वरिष्ठता के आधार पर सभी जो टारगेट होते हैं कमलनाथ के पास, सभी जो बिंदु होते हैं, उन बिंदु के आधार पर कमलनाथ ने अपने मंत्रिमंडल का गठन किया है और अब लोकसभा चुनावों की भी तैयारी कर दी है। साथ ही जो 900 करीब 900 बिंदु थे कांग्रेस के वचन पत्र में, 900 बिंदुओं पर किस तरह से कार्रवाई करनी है, किस तरह से प्रदेश की जनता को कांग्रेस ने जो वचन दिए थे उन वचनों को किस तरह से पूरा करना, उन सभी का टारगेट भी अब जो मंत्री बनने वाले विधायक उनके पास भी रहेगा। साथ ही आयोग का भी गठन होना है, कैबिनेट सचिव की बात भी की जा रही है, करीब 10 कैबिनेट सचिव बनाए जाएंगे जो कि राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त होंगे। तो उन सभी को कमलनाथ जिम्मेदारी देंगे और उनसे पहले उनकी कमलनाथ की जो प्राथमिकता रहेगी वो रहेगी कि मध्य प्रदेश में जो वचन पत्र कांग्रेस ने जारी किया तो उस वचन पत्र को कैसे पूरा करके जनता का भरोसा जीतना है, क्योंकि अगर राहुल गांधी को केंद्र में मजबूत करना है तो मध्य प्रदेश में जो लोकसभा की सीटें हैं उसको बढ़ाना ही होगा।
हम्म। वैभव, 25 मंत्री शपथ लेने वाले हैं जिनमें 13 कैबिनेट और 12 राज्य मंत्रियों के शपथ लेने की संभावना है, ऐसी जानकारी मिल पा रही है। क्या अभी तक नाम सामने आए हैं?
बिल्कुल, अब तक नाम बिल्कुल सामने नहीं आ पाया, केवल संभावितों की नाम बात की जा रही है कि जो सूत्रों के द्वारा जानकारी मिली उसमें संभावित नाम आ रहा है, क्योंकि देर रात तक गहन मंथन चलता रहा दिल्ली में। आज कमलनाथ राजधानी भोपाल पहुंचेंगे, वो अपने साथ एक सूची लेके आएंगे जिस पर राहुल गांधी ने भी मोहर लगा दी है। देरी इसलिए हो रही है क्योंकि ज्योतिरादित्य सिंधिया के द्वारा लगातार दबाव बनाया जा रहा है कि उनको सीएम का पद तो नहीं दिया गया, लेकिन जो मंत्रिमंडल रहे उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा उनके विधायक शामिल रहे। साथ ही पीसीसी अध्यक्ष का जो पद है वो भी सिंधिया गुट के द्वारा मांगा जा रहा है। तो राहुल गांधी के सामने दोहरी परेशानियां खड़ी हो गई हैं कि वो अनुभव के आधार पर कमलनाथ के द्वारा जो नाम बताए जा रहे हैं उनको शामिल करें, या युवा शक्ति को देखते हुए, युवा शक्ति को मद्देनजर रखते हुए सिंधिया के द्वारा जो नाम आगे बढ़ाए जा रहे हैं उनको शामिल करें।
लेकिन वैभव, सबसे बड़ी चुनौती कमलनाथ के सामने ये रह सकती है, एक तो लंबे वक्त के बाद सत्ता में वापस आए हैं, सबसे बड़ी चुनौती यह है कि कोई भी कोताही यहां पर गलती नहीं की जाएगी मंत्रिमंडल को चुनने को लेकर। और दूसरी तरफ अगर युवा शक्ति में ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात करें या अनुभव में हम दिग्विजय सिंह की बात करें जो इनके समर्थक हैं, आखिर इनके बीच समीकरण कैसे बनाएंगे?
जो मंत्रिमंडल का गठन होगा उसमें करीब 11 जो मंत्री हैं वो कमलनाथ गुट के रहेंगे, सात जो मंत्री हैं वो सिंधिया गुट के रहेंगे और करीब छः से सात मंत्री ही दिग्विजय सिंह गुट के रह सकते हैं। स्थिति साफ हो गई, हालांकि नाम सार्वजनिक नहीं हो पाए, लेकिन जिस तरह के सूत्रों के द्वारा जानकारी मिली है उसमें जो नाथ मंत्रिमंडल का गठन होगा उसमें कमलनाथ की ताकत नजर आएगी। जो कमलनाथ के समर्थक है, जो लंबे समय से कमलनाथ के लिए काम कर रहे थे, हालांकि कमलनाथ केंद्र की राजनीति कर रहे थे, उसके बाद भी मध्य प्रदेश में लगातार जागरूक रहते थे, मध्य प्रदेश की राजनीति के हालचाल लेते रहते थे और अपने समर्थकों को मजबूत करते रहते थे। ऐसे में नाथ मंत्रिमंडल में कमलनाथ की ताकत देखने को मिलेगी। वहीं सिंधिया समर्थक करीब सात सिंधिया समर्थक हैं जो विधायक हैं, उनको मंत्री बनाए जाने का मौका मिलेगा। गोविंद सिंह राजपूत, तुलसी सिलावट, इमरती देवी, ये सिंधिया समर्थक माने जाते हैं, तो इनको मंत्री बनाने के साथ ही बड़ी जिम्मेदारी दी जाएगी। और दिग्विजय सिंह के जो छह समर्थक हैं उनको भी जो दिग्विजय सिंह ने समन्वय की जिम्मेदारी सौंपी थी विधानसभा चुनावों के दौरान, तो उनको भी मंत्री बनाया जाएगा।
जी। जी। चलिए वैभव, साफ तौर पर कहा जा सकता है कमलनाथ का मंत्रिमंडल का आज गठन किया जाने वाला है और कमलनाथ के मंत्रिमंडल में अनुभव के साथ युवा चेहरे भी देखने को मिलेंगे। हालांकि देखना होगा कि तरजीह आखिर किसको दी जाएगी। हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी देने के लिए वैभव आपका धन्यवाद। तो आपको बता दें कि आज कमलनाथ के मंत्रिमंडल का गठन होने वाला है। भोपाल से लेकर दिल्ली तक लगातार बैठकों का दौर जारी रहा और अब जाकर तस्वीर साफ हो जाएगी कि कितने मंत्री शपथ लेने वाले हैं और कौन से मंत्री रहेंगे जो कि मध्य प्रदेश का भविष्य तय करेंगे।